नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल चरधारी क्लासिस में दोस्तों आज हम ला रखें आपके लिए विकली करंट फियर सीरीज में 7 जुन से लेकर 13 जुन के महत्वपूर्ण करंट फियर स्क्वेस्टन दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हमारी विकली करंट फियर सीरी चलती है ये परते एक संड़े को आती है और इस वीडियो को 13 जुन को आ जाना चेह था लेकिन जैसे कि आपको कुछ दिनों पहले इन्फोर्म कर दिया गया था कि आज को मैं गाउं में हो और गाउं में तो यही कारण है कि ये विडियो लेट में आ रही खर कोई बात नहीं पर यहां पर हम चर्चक करने वाले आज इस वीक के महत्यवपूण करंट फियर्स उत्राखंड हो गया राष्ट और अंत्राष्ट लेवल के महत्यवपूण करंट फियर्स चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं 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 आगे बढ़ते हैं क्वेसे नमबर फॉर की और किस राजे सरकार ने हाली में मुख्यमंत्री स्वरोजगार अतिसूस्म उद्धम योजना को सुरू किया है तो उत्राखंट सरकार ने हाँ पे बी आफिशन सही आंसर हो जाएगा मुख्यमंत्री स्वरोजगार अतिसूस्म उद्धम योजना हाली में सुरू किया है तो यहाँ पे आप दे सकते हो प्रुवासियों को रोजगार उपलबद कराने के लिए उत्राखन राज सरकार ने मुख्यमंत्री स्रोजगार आतिसूच में उद्धम योजना को सुरू किया है और इसके तहट ग्रामीन छेतरों के परवाशियों परवाशियानि जो कुरुना वाइरस के कारण दूसरे परदेसों से या बाहर से लोट आये हैं जिनका रोजगार चिन गया है तो उन परवाशियों को रोजगार शुरू करने के लिए दस जार रुपए तक का रिन देगी राज सरकार और इसमें तार्गेट रखा गया है कि बीस जार लोगों को कम से कम यहाँ पे इस योजना के तहत लाव दिया जाएगा और इसका आयजन हुआ गया और इसका आयजन हुआ गया अब इसमें कौन-कौन से देश सामिल केगे तो यहाँ पे देखो वैस जो G7 देशों का समो है उसमें कौन-कौन आते हैं अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, कनाडा, जापान, इटली और जर्मनी भारत इसमें नहीं आता है लेकिन इस सेंटालिस्वन जी सेवन सिखर सम्मिलन में जी सेवन जो देश ते यानि ये देश ते इनके सासात यहाँ पे भारत दक्षिन कोरिया और ओस्टिले को अथिति राष्ट की रूप में आमंत्रित किया गया था तो भारत ने भी जी सेवन सिखर सम्मिलन में जो की सेंटालिस्वन सिखर सम्मिलन था जी सेवन का इसमें अच्छी रूप में हिस्सा लिया है क्वेसन नमबर सिक्स है यहाँ पे किस राजे की सरकार ने मुख्यमंत्री किसान मित्र उर्जा योजना को सुरू किया है तो यहाँ पे राजस्थान राजे की सरकार ने मुख्यमंतरी किसान मित्र उर्जा योजना को हाली में शुरू किया है B option यहाँ पे question number 6 का सही आनसर हो जाएगा और इस योजना के तहट किसानों को क्रिशिक कनेक्शन पर 1000 रुपे की subsidy परतिमा दी जाएगी जिसमें अगर वो एक साल की बात की देखो परतिमा यहाँ पर 1000 रुपे दे जाएगा यानि साल पर 12 महिने होते तो 12,000 रुपे हो जाएगे subsidy question number 7 यहाँ पे एनिमिया मुक्त भारत सुचकांग 2020-21 में कौन सा राजिया सीर्स पर रहा है तो हाली में जारी रिपोर्ट एनिमिया मुक्त भारत सुचकांग 2021-21 में यहाँ पे मध्या परदेश B option यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा मध्या परदेश यहाँ पर सीर्स पर रहा है question number 7 का B option राइट आंसर है यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे भारत में एनिमिया के परसार को कम करने के लिए स्वास्ते एवं परिवार कल्यारन मंत्रले और यूनिसेप की एक पहल एनिमिया मुक्त भारत सुचकांग 2021-21 में जो टौफ थ्री राजिया है question number 8 यहाँ पर कौन सा भारतिया गाउं COVID-19 के खिलाब अपने सभी वयस्क आबादी का टीका करन करने वाला भारत का पहला गाउं बन गया है तो भारत का पहला गाउं बन चुका है जिसने COVID-19 के खिलाब अपने सभी वयस्कों का टीका करन कर दिया है तो वो बना है वयान D option आप पर question number 8 का सही answer है और ये गाउं है जो वयान गाउं है ये जम्मो कस्मीर के बांदी पोरा जिले का ये एक गाउं है जो की बन चुका है भारत का ऐसा पहला गाउं जिसने COVID-19 के खिलाब अपने सभी वयस्क आबादी का टीकरण कर दिया है question number 9 है यहां पर विश्व ब्रेंड ट्यूमर दिवस का मनाय गया है तो विश्व ब्रेंड ट्यूमर दिवस हाले मनाय गया है आठ जून को 80 को यहाँ पर मना जाता है विश्व ब्रेंड ट्यूमर दिवस के रूप में और यह इसलिए मना जाता है यह ताकि ट्यूमर के बारे में जाग रूख किया जा सके जो ब्रेंड ट्यूमर है उसके बारे में जाग रूख किया जा सके लोगों को तो C option यहाँ पर question number 9 का right answer हो जाएगा question number 10 है हाँ पर विश्व बैंक ने with worth 2021 में भारत की GDP विर्षदर कितने पर्षद रहने का अनुमान लगाया है तो विश्व बैंक ने हाली में एक report जारी की जिसमें विश्व बैंक ने कहा है कि 8.3% GDP रहेगी भारत की 2021 में तो विश्व बैंक ने with worth 2021 में भारत की GDP विर्षदर कितने पर्षद रहने का अनुमान लगाया है तो 8.3% C option सही answer हो जाएगा question number 10 का question number 11 है यहाँ पर F.I.H.H.O.K.E. 5S V.S.O.C.P. 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा तो यहाँ पर जो F.I.H.H.O.K.E. 5S V.S.O.C.P. 2024 से उसका आयोजनी क्या जागा यहाँ पर ओमान द्वारा यह option आप पर सही answer हो जाएगा question number 11 का ओमान जन्वरी 2024 में F.I.H.O.K.E. 5 World Cup पुरुस और महला की मेजबानी करेगा और यह मेज कहां खेले जाएंगे तो ओमान की राजधानी है मसकट ओमान की राजधानी मसकट में यह खेल खेले जाएंगे question number 12 है यहाँ पर विश्व खाद सुरक्षा दिवस यानि World Food Safety Day कब मनाए गया है तो साथ जुन को मनाए गया यहाँ पर विश्व खाद सुरक्षा दिवस यानि World Food Safety Day के रूप में सी ओप्षन आप पर सही अंसर हो जाएगा question number 12 का विश्व खाद सुरक्षा दिवस को मनाने का मुख्य उदेश्या खाद सुरक्षा के परती उन लोगों को जागरू करना है जो खराब भोजन का सेवन करनी की वज़े से गंभीर रोगों से ग्रेश्ट हो जाते है और साथ-साथ खाद है सुरक्षण और भोजन की महत्ता को समझने के लिए यहाँ पर विश्व खाद सुरक्षण दिवस मनाई जाता है 200 खास सुरक्षा दिवस 2021 की थीम क्या है देखो थीम काफी important होती है जो भी दिवस होती है यहाँ पर तो इसलिए प्रतेक जो weekly current series में जो भी दिवस आते हैं तो उसमें आपको थीम के बारे में जरूर बताए जाता है तो थीम आपको जरूर नोट करनी है तो विश्व खास सुरक्षा दिवस 2021 की थीम है स्वास्थे कल के लिए आज का सुरक्षित भोजन यानी safe food today for a healthy tomorrow यह इसकी थीम है विश्व खास सुरक्षा दिवस 2021 की थीम जो की हाली में साथ जुन को मनाई गया है question number 13 है यहाँ पर किस राजे की सरकार ने प्रान वायू देवता पेंसन योजना को शुरू किया है तो यहाँ पर आली में हरियाना राजे की सरकार ने प्रान वायू देवता पेंसन योजना शुरू की है जो कि परियावरन से सम्मंद है तो सी आउसन आप पे question number 13 का सही आंतर हो जाएगा विश्व परियावरन दिवस के आउसर पर हरियाना के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश में प्रान वायू देवता पेंसन योजना की सुरूआत की है और इस योजना के तहत प्रदेश में 75 साल के उपर के वरेक्ष के रख रखाव के लिए अब 25 सो रुपए वार्शिक प्रेंसन मिलेगे तो जैसे मैंने आभी आपको बताईए परियावरन या वरेक्षों से सम्मंध है योजना जो की विश्व परियावरन दिवस के आउसर पर हरियाना के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर ने हरियाना प्रदेश में जारी की है Question no.14 याप पे विश्व परियावरन दिवस याँ वर्ड़ इंवर्वेंट्स डे कब मनाय जाता है तो विश्व परियावरन दिवस मनाय जाता है याप पे 5 जून को D option याप पे सही आंजर हो जाया Question no.14 का विश्व प्रयावरण दिवस मनाने का मुख्य उद्धे से दुनिया भर में लोगों के बीच प्रयावरण प्रदूसन जलवाई परिवर्तन और ग्रीन हाउस के प्रभाव ग्लोबल वार्मिंग ब्लैक हॉल एफेक्ट आदि मुद्धों और इनसे होने वारी विभीन समस् प्रयावरण के शुरक्षा के लिए में प्रयरित करना है तो यह इसका मुख्य उद्धे से इसलिए विश्व प्रयावरण दिवस मनाई जाता है प्रते एक वर्स प्रयावरण दिवस 2021 की थीम क्या यह काफी important है most important आप इसको कर दीजिए पारिस्तिकी तंतर की बहाली यान ग्लोबल लिविलिटी इंडेक्स 2021 में कौन सा सहर सीर्ष पर रहा है तो जो ग्लोबल लिविलिटी इंडेक्स 2021 हाली में जारी की गई है इसमें टॉप सीर्ष पर रहा है न्यूजिलेंड को आकलांस है डी-option आपको जही आंजर हो जाएगा question 15 का अब दोखो यह index किस आधर पर जारी किया जाता है तो यह index सहरों में इस्थिरता, स्वास्ति देखवाल, संस्कृति और प्रयावरण, वहां का प्रयावरण कैसा है, संस्कृति कैसी है, स्वास्ति देखवाल कैसी चल रही है, सिक्षा और जो basic बुन्यादी धांचे होते हैं, उन आधर पर जारी किया जाता ही index, और इस index के अनुशार दुनिया बर में सबसे अधिक रहने लायक सहरों में न्यूजिलेंड का Auckland सहर, CS पर रहा है, तो global liability index 2021 में जो top 3 सहर है, तो उसमें number 1 तो आगिया Auckland जो कि न्यूजिलेंड का है, number 2 है यहां पर Osaka जो कि Japan का सहर, और number 3 है एडिलेंड जो कि Australia का सहर है, तो global liability index 2021 को किस ने जारी किया, तो यह कि Economist Intelligence Unit यानि EIU ने जारी किया है, तो global liability index 2021 की रिपोर्ट हाली में, question number 16 याँ पर सहयुक्त राष्ट महासवा यानि UNGA के नए अध्यक्स कौन मने है, तो अब्दुला साहिद, ए उप्शन याप पर सही answer को है, यह भी काफी important question है, सहयुक्त राष्ट महासवा के नए अध्यक्स किसे चुना गया है, अब्दुला साहिद को तो A option question number 16 का सही answer है, अब ये अब्दुला साहिद कहां के हैं, तो मालदीव के विदेश मंत्री हैं, अब्दुला साहिद, इनको सहयुक्त राष्ट महासवा के छेतरवे सत्र का अध्यक्स चुना गया है, अब वे सहयुक्त राष्ट महासवा के छेतरवे सत्र की अध्यक्स करेंगे, जो सितंब में शुरू होगा और अब्दुलास साहिद यह किसकी जगह ले रहे हैं तो इससे पहले तुर्की के वॉलकन बोजकिर वॉलकन बोजकिर जो की सयुक्त राष्ट महासवा के अध्यक्स थे और अब उनका इस्थान कौन लेंगे यहां पर तो अब्दुलास साहिद जो कहां के ह मालदीव के हैं तो दोस्तों यह इस वीक के टॉप इंपोर्टन जो 16 क्वेशन रहे जिसमें कुछ क्वेशन दे उत्राखन के कुछ राष्टिया और कुछ अंत्राष्ट लेवल के महत्तपों सेलेक्टिव क्वेशन हम यहां पे इस सीरीज में लेके आते हैं तो आपको इस सीरीज कैसे लगती है जरू कमेट बोक्स अपने राष्ट दे और वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और सेयर जरू करें मिलते हैं दोस्तों नेक्श वीशा तत्ता के लिए धन्यवाद